Welcome to S K study success study. मैं हूं sanjay gupta, आप लोग देख रहे हैं biology class 10th nutrition in plants. Life process में है Nutrition in plants. देखिए, एनिमल्स, एनिमल्स अपना फूड लेने के लिए दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, या तो प्लांट्स पर रहते हैं या तो फिर अदर एनिमल्स पर रहते हैं। न्यूट्रिशन क्या है? Nutrition means process of taking food. Process of taking food and its utilization is called nutrition. But plants तो स्वयं अपना फूड बनाते हैं, इनको किसी अदर पर डिपेंड रहने के लिए ज़रूरत नहीं होती है। फूड से ही हमें एनर्जी मिलती है, तो प्लांट्स हमें कैसे, प्लांट्स फूड कैसे बनाते हैं? देखिए, ये आपको जो दिखाई दे रहा है यह है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल जो कि ग्रीन कलर का होता है, इसी के कारण प्लांट्स का लिप्स भी ग्रीन होता है। It is extracted from green leaves, यह ग्रीन लिप्स से निकाला गया है। और ये जो फिगर देख रहे हैं, इसमें ये जो सेल है, इस सेल के अंदर जो ऑर्गेनेल्स है इसे हम क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, और इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये क्लोरोफिल है। ये प्लांट्स है, देख रहे हैं इसका कलर ग्रीन है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट है। तो ये फूड अपना कैसे बनाते हैं? ये फूड बनाते हैं photosynthesis के थ्रू। कैसे बनाते हैं देखते हैं। Process, the process by which green plants make their own food from carbondioxide and water by using sunlight in the presence of chlorophyll is called photosynthesis. Photosynthesis क्या है? Photosynthesis, photosynthesis is the process in which pl-, green plants make their own food with the help of carbondioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll. Photosynthesis two words से मिलकर बना है। अगर हम photosynthesis को ब्रेक करें तो दो वर्ड्स मिलते हैं। एक फोटो, फोटो मीन्स होता है light and synthesis means build, यानी जो लाइट के हेल्प से अपना फूड बिल्ड करे, अपना फूड बनाए, उसको कहते हैं photosynthesis. और ऐसे प्लांट्स में, ऐसे प्लांट्स को जो अपना फूड स्वयं बनाते हैं, इनको कहते हैं ऑटोट्रॉप्स। क्लोरोफिल इनके बॉडी में प्रेजेंट रहता है, इनके लिप्स में प्रेजेंट रहता है, और ये क्लोरोफिल सनलाइट एनर्जी को ट्रैप करते हैं और सनलाइट एनर्जी को ट्रैप करने के बाद carbondioxide और वाटर को चेंज कर देते हैं ग्लूकोज में। और ये ग्लूकोज इनका फूड है और ये ग्लूकोज यानी फूड अपना यूज करते हैं और आवश्यकता से अधिक जो ग्लूकोज होता है वह स्टार्च के रूप में इनके बॉडी में स्टोर हो जाता है।
तो देखिए ये photosynthesis इक्वेशन दिया हुआ है। Photosynthesis equation six C O two plus six H two O equal to C six H twelve O six plus six O two. तो ये carbondioxide है, रॉ मटेरियल है, carbondioxide and water raw material. इसका यूज करके chlorophyll इनके लिप्स में प्रेजेंट होता है और लाइट एनर्जी यानी कि सन से मिलता है इन्हें, और ये प्रोसेस photosynthesis कहा जाता है। तो carbondioxide और वाटर के हेल्प से अपना फूड ग्लूकोज बनाते हैं और इसी के दौरान ऑक्सीजन निकालते हैं, और ये ऑक्सीजन एनिमल्स द्वारा या हम लोगों द्वारा ले लिया जाता है। ये जो ऑक्सीजन आता है यह breaking down of water, water के ब्रेक डाउन होने से मिलता है। जब वाटर ब्रेक डाउन होता है तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक डाउन हो जाता है। ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन जो प्रोड्यूस हो जाता है जो हम लोग यूज करते हैं, लेकिन जो हाइड्रोजन बचता है ये carbondioxide से कंबाइन होकर के अपना फूड ये ग्लूकोज बनाता है। तो इस तरह से जो इनके दौरान निकलने वाली जो ऑक्सीजन गैस है ये कहाँ से आती है? ये carbondioxide से निकलती है कि वाटर से? कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि निकल photosynthesis के दौरान निकलने वाली जो ऑक्सीजन गैस है वह किससे मिलता है? तो हमारा आंसर होगा वाटर से। तो किस तरह से अपना फूड बनाते हैं थोड़ा देखते हैं। Process of photosynthesis take place in the green leaves of the plant. Plant के ग्रीन लीव्स में होता है ये प्रोसेस। कैसे होता है देखिए, प्लांट्स है, प्लांट्स का लीव्स है, ये नीचे से रूट से एब्जॉर्ब करते हैं वाटर, वाटर रूट से एब्जॉर्ब करते हैं, और ये carbondioxide इनको मिलता है एयर से, एयर में carbondioxide प्रेजेंट होता है। तो नीचे से यानी कि रूट से एब्जॉर्ब करते हैं वाटर और carbondioxide मिलता है इनको एयर से, और इनके बॉडी में chlorophyll देख रहे हैं ग्रीन है, तो ग्रीन है तो chlorophyll प्रेजेंट है, सनलाइट इनको मिलती है सन से, और फिर सनलाइट के हेल्प से, chlorophyll के हेल्प से ये जो एयर यानी carbondioxide है और वाटर है, ये दोनों मिलकर अपना फूड बनाते हैं जिसे हम कहते हैं ग्लूकोज। ये ग्लूकोज अपना फूड बना लेते हैं ग्लूकोज। तो ग्लूकोज बनाने के बाद ऑक्सीजन निकालते हैं जो हम लोग यूज़ कर लेते हैं। यही ग्लूकोज जो फूड बनाते हैं ये ग्लूकोज स्टार्च के रूप में इनमें स्टोर हो जाता है, जो हम लोग यूज करते हैं प्लांट प्रोडक्ट, वो सभी स्टार्च है।
तो इस दौरान जैसे हमने बताया कि इस दौरान जो वाटर है वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में ब्रेकडाउन हो जाता है और ये ऑक्सीजन निकल जाती है photosynthesis के दौरान जो हम लोग यूज करते हैं, और जो carbondioxide है, carbondioxide और वाटर ये कंबाइन होकर के सनलाइट एनर्जी के हेल्प से और क्लोरोफिल के हेल्प से इन ये अपना फूड बना लेते हैं glucose. The extra glucose is change into another food. Extra glucose change into another food जैसे like starch. Extra food glucose जो होता है ये प्लांट अपना फूड यूज करते हैं, extra glucose change into another food called starch, starch के रूप में चेंज होता है। This starch stored in the leaves of the plant, plant के लीफ में स्टोर हो जाता है। Green plants convert sun energy into chemical energy. ये ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज कर देते हैं बाय मेकिंग कार्बोहाइड्रेट, यानी कार्बोहाइड्रेट बनाकर फूड बनाते हैं। जो फूड बनाते हैं ग्रीन प्लांट्स, इसका मतलब है कि सन एनर्जी को कार्बोहाइड्रेट में यानी केमिकल एनर्जी में चेंज कर देते हैं। ये सभी जो देख रहे हैं आप लोग ये प्लांट्स प्रोडक्ट्स हैं, सभी प्लांट्स का फूड है। तो ये जो photosynthesis होता है, photosynthesis take place in the following three step. Three step में कंप्लीट होता है। वो थ्री स्टेप्स क्या हैं? फर्स्ट है absorption of sunlight energy by chlorophyll. Chlorophyll जो लिप्स में होता है वह सनलाइट एनर्जी को ट्रैप करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। सेकेंड स्टेप है conversion of light energy into chemical energy, और फिर लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज हो जाती है by splitting of water into hydrogen and oxygen. And third step है reduction of carbondioxide, reduction of carbondioxide hydrogen to form carbohydrate. तो इसमें carbondioxide का हाइड्रोजन के थ्रू रिडक्शन होकर यानी कंबाइन होकर के ये कार्बोहाइड्रेट अपना बनाते हैं, जैसे ग्लूकोज। तो ये इस तरह से अपना photosynthesis के हेल्प से अपना फूड बनाते हैं। Photosynthesis is the process in which plant make their own food by using water and carbondioxide in the presence of chlorophyll and sunlight and produce oxygen gas. अब photosynthesis के लिए क्या-क्या ज़रूरी है हम देखते हैं। Photosynthesis के लिए कौन से कंडीशन नेसेसरी है? Necessary condition for photosynthesis sunlight, chlorophyll, carbondioxide and water, ये चारों इनको चाहिए। अगर इनमें से कोई भी एब्सेंट है तो ये अपना फूड नहीं बना पाएंगे, यानी photosynthesis प्रोसेस नहीं हो पाएगा। सनलाइट का होना भी ज़रूरी है, क्लोरोफिल का होना भी ज़रूरी है, carbondioxide का भी होना ज़रूरी है और वाटर का भी होना ज़रूरी है। अब हम कुछ एक्सपेरिमेंट देखते हैं जिससे ये पता चलता है कि क्या सनलाइट ज़रूरी है या क्लोरोफिल ज़रूरी है। तो देखते हैं।
एक बात और है कि यह हमें मालूम होना चाहिए कि जो फूड बनाते हैं, green leaves make the starch as a food, starch gives blue black colour with iodine solution. अगर स्टार्च है, अगर फूड बना है, तो अगर हम उस पर आयोडीन सॉल्यूशन डालते हैं तो उसका कलर ब्लू ब्लैक हो जाता है और ब्लू ब्लैक कलर चेंज होना ये शो करता है कि उसमें स्टार्च है। We should discharge the leaves of a plant before using it photosynthesis experiment. हम क्या करते हैं, जो लीफ में स्टार्च होता है, पहले एक्सपेरिमेंट करने से पहले इसको डिस्टार्च कर लेते हैं, यानी जो ऑलरेडी फूड बना है उसको हम रिमूव कर देते हैं। The plants will use all the starch stored in it leaves as about three days. कम से कम इसको डिस्टार्च होने में थ्री डेज लगता है। तो पहला एक्सपेरिमेंट है experiment experiment to show the sunlight is necessary for photosynthesis. अब हम देखेंगे कि photosynthesis के लिए क्या सनलाइट ज़रूरी है। तो कैसे हम इस फिगर के माध्यम से हम आप लोगों को समझा रहे हैं कि किस तरह से सनलाइट ज़रूरी है photosynthesis के लिए। देखिए ये है, एक हम लेते हैं पॉटेड प्लांट्स। पॉटेड प्लांट्स में इस गमले में लगा हुआ पौधा लेते हैं और इनको सबसे पहले हम क्या करते हैं कि अंधेरे में रख देते हैं। अंधेरे में रखने से कम तीन दिन तक, कम से कम तीन से चार दिन तक डार्क प्लेस में रख देते हैं ताकि ये अपना photosynthesis करना बंद कर दें, यानी जो इसमें ऑलरेडी फूड बना हुआ है वह रिमूव हो जाए। और तीन दिन के बाद तब ये डी स्टार्च प्लांट में चेंज हो जाएगा, डी स्टार्च हो जाएगा। जब डी स्टार्च हो जाएगा तो हम इसके लिप्स पर, जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं कि ब्लैक पेपर, इसको कुछ पार्ट इसका, जैसा कि हम देख रहे हैं बैंड दिखाई दे रहा होगा, तो ये बैंड में हम ब्लैक पेपर लगा देते हैं। ब्लैक पेपर लगाने के बाद दोनों साइड से क्लिप लगा देते हैं ताकि ब्लैक पेपर निकले ना। ब्लैक पेपर की जगह एल्युमिनियम फॉइल भी यूज कर सकते हैं। तो ब्लैक पेपर इसलिए लगाते हैं क्योंकि उस पर सनलाइट का प्रभाव न पड़े। अब इसके बाद हम इसको रख देते हैं तीन से चार दिन तक सनलाइट में, ताकि ये जो डिस्चार्ज फूड हुआ हो, हो वो स्टार्च में चेंज हो जाए, यानी photosynthesis प्रोसेस करें। तीन से चार दिन तक इसको हम रख देंगे सनलाइट में और ये अपना photosynthesis करेगा, अपना फूड बनाएगा। इसके बाद इसी लिप्स को हम ले लेते हैं, तोड़ लेते हैं और इसके बाद इसको हम अल्कोहल में बॉयल करते हैं। अल्कोहल में हम डायरेक्ट बॉयल नहीं करते हैं, एक छोटा बीकर लेते हैं, जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं कि इसमें अल्कोहल है और एक बड़ा बीकर जिसमें वाटर है। हम डायरेक्ट अगर अल्कोहल में हीट करेंगे तो अल्कोहल इन्फ्लेमेबल सबस्टेंस है और वह फायर कैच कर लेता है, इसलिए अल्कोहल में हम लिप्स को रखते हैं और फिर इस छोटे बीकर को इस बड़े बीकर में रखते हैं और नीचे से हीट करके इसे बॉयल करते हैं। जब ये बॉयल होता है तो इसका जो है green leaf after boiling in water, देखो इसके बाद वाटर में बॉयल हो रहा है, नहीं पहले अल्कोहल में ये बॉयल होता है। जब ये वाटर हीट होगा तो अल्कोहल भी हीट होगा और वह बॉयल होगा। और इसके बाद इसको हम कहते हैं कि water bath method, boiling by water bath method. इसको वाटर बाथ मेथड कहते हैं क्योंकि वाटर बाथ मेथड में क्या होता है कि डायरेक्ट हम नहीं बॉयल करते हैं, तो वाटर बाथ मेथड से बॉयल करते हैं तो ये लिप्स बॉयल होने के बाद, लिप्स बॉयल होने के बाद ये ब्लीच्ड लिप्स में कन्वर्ट हो जाता है। Bleached leaves means colourless leaves. ये देख रहे हैं क्लोरोफिल रिमूव हो गया, यानी ये ब्लीच्ड लीफ है, ब्लीच्ड लीव्स, ब्लीच्ड लीफ मतलब ब्लीच्ड लीव्स होने का मतलब है कि ये डिस्टार्च हो गया, क्लोरोफिल रिमूव हो गया। अब इसको वाटर से हम वॉश कर लेते हैं अच्छी तरह से। वाटर से वॉश करने के बाद हम इस पर आयोडीन सॉल्यूशन डालते हैं। आयोडीन सॉल्यूशन डालने के बाद हम ये देखते हैं कि सभी पार्ट ब्लू ब्लैक नहीं होता है, केवल वो पार्ट ब्लू ब्लैक होता है जो ब्लैक पेपर से अनकवर्ड था। जो अनकवर्ड था वो तो ब्लू ब्लैक हो गया, जैसा कि यहाँ देख रहे हैं ये पार्ट और ये पार्ट, और ये पार्ट तो कवर था, ये ब्लू ब्लैक नहीं हुआ। ब्लू ब्लैक ना होने का मतलब फूड इसमें नहीं बना, स्टार्च इसमें नहीं बना। और जो पार्ट ब्लू ब्लैक हो गया है समझ लीजिए उसमें फूड बना है, क्योंकि आयोडीन सॉल्यूशन स्टार्च को ब्लू ब्लैक में चेंज कर देता है। तो जो कवर्ड पार्ट है ब्लैक पेपर से, जो अपना फूड नहीं बनाया, वो इसका मतलब है कि वो ब्लैक पेपर से ढका था तो सनलाइट का प्रभाव नहीं पड़ा, और सनलाइट नहीं मिला तो वो अपना फूड नहीं बनाया, अपना फूड नहीं बनाया तो वह ब्लू ब्लैक में चेंज नहीं हुआ। इससे सिद्ध होता है कि प्लांट्स के photosynthesis करने के लिए सनलाइट बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हम नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट देखते हैं। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट क्या है, तो इससे पता चल रहा है कि sunlight necessary for photosynthesis, photosynthesis के लिए सनलाइट ज़रूरी है। लेकिन अब हम नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है कि experiment to show the chlorophyll is necessary. Chlorophyll necessary है photosynthesis के लिए, लेकिन इसको समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि वेरीगेटेड लिप्स क्या है। Variegated the leaves which are partly green partly white. जो पार्टली ग्रीन होता है, थोड़ा बहुत वाइट होता है और थोड़ा बहुत ग्रीन होता है, उसको कहते हैं वेरीगेटेड लिप्स। जैसे क्रोटन का है, ये देखिए वेरीगेटेड लिप्स है, कुछ पार्ट वाइट है, कुछ पार्ट ग्रीन है, यानी ये वेरीगेटेड लिप्स है। तो वेरीगेटेड लिप्स है ये, यानी कि इसमें जो पार्ट ग्रीन है इसका मतलब फूड बना हुआ है, क्लोरोफिल है उसमें, और जो पार्ट वाइट है उसमें क्लोरोफिल नहीं है। जिसे क्रोटन का होता है, क्रोटन का प्लांट इसी तरह होता है। क्रोटन, क्रोटन का प्लांट ले लेते हैं हम।
फिर अब एक्सपेरिमेंट देखते हैं कैसे होता है एक्सपेरिमेंट कि क्लोरोफिल नेसेसरी है photosynthesis के लिए। पहले हम क्या करते हैं कि इसको हम डी स्टार्च करते हैं। पहले अंधेरे में तीन से चार दिन तक रख देते हैं। जो फूड बना है वह रिमूव हो जाएगा, यानी डी स्टार्च हो जाएगा। फिर इसके बाद इसको हम तीन से चार दिन तक सनलाइट में रखते हैं। तीन से चार दिन तक सनलाइट में रखने के बाद ये अपना photosynthesis करेगा। करने के बाद ये हम देख रहे हैं कि फिर उसी तरह से वही प्रोसेस करेंगे। इसका एक लीफ लेते हैं, ठीक है। इसमें जैसा कि हम लोग ये लीफ लिए हैं, इसमें कुछ पार्ट वाइट है, कुछ पार्ट ग्रीन है। बीच वाला पार्ट ग्रीन है यानी उसमें क्लोरोफिल है, और साइड वाला पार्ट वाइट है यानी क्लोरोफिल नहीं है, यानी ये वेरीगेटेड लीव्स है। वेरीगेटेड प्लांट्स का एक लीव्स लेते हैं, फिर उसी वाटर बाथ मेथड से इसको हम हीट करते हैं, यानी अल्कोहल में पहले रखते हैं। अल्कोहल में रखने के बाद फिर वाटर में बॉयल करते हैं, जिससे वह ब्लीच्ड लीव्स तैयार हो जाता है। ये क्लोरोफिल रिमूव्ड, क्लोरोफिल इसमें रिमूव्ड हो गया, इसे हम ब्लीच्ड लीव्स कहते हैं। फिर से इस पर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं आयोडीन सॉल्यूशन डालकर। जब हम आयोडीन सॉल्यूशन डालते हैं तो देखते हैं कि वो पार्ट जो ग्रीन है वह फूड बनाया है, ये फूड बना है, ब्लू ब्लैक हो गया है। ब्लू ब्लैक, ब्लू ब्लैक का मतलब है कि यह फूड बना है इसमें। ये वाइट पार्ट जो था यह ब्लू ब्लैक नहीं हुआ, इसका मतलब फूड नहीं बना है। तो कहने का मतलब वेरीगेटेड लीव्स में जो पार्ट ग्रीन था वो फूड बनाया, यानी ग्रीन होने का मतलब उसमें क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल है तो वो फूड बना, और जिसमें क्लोरोफिल है फूड नहीं बना। इसका मतलब है कि photosynthesis के लिए यानी फूड बनाने के लिए क्लोरोफिल नेसेसरी है, ज़रूरी है। तो दूसरा एक्सपेरिमेंट भी हम लोग देख लिए कि क्लोरोफिल नेसेसरी है। पहले एक्सपेरिमेंट में देखे कि इसके लिए सनलाइट ज़रूरी है photosynthesis के लिए, दूसरे एक्सपेरिमेंट में देखे कि क्लोरोफिल ज़रूरी है। अब थर्ड, थर्ड एक्सपेरिमेंट है कि carbondioxide भी ज़रूरी है photosynthesis के लिए। तो देखते हैं carbondioxide कैसे ज़रूरी है। यहाँ पर experiment to show that carbondioxide necessary for photosynthesis. Process same है, इसमें देखिए कुछ डिफर है। यहाँ पर एक पॉटेड प्लांट लेते हैं और इस पॉटेड प्लांट को पहले हम डी स्टार्च करते हैं, तीन से चार दिन तक अंधेरे में रखते हैं, डी स्टार्च स्टार्च हो जाएगा। इसके बाद इसके ऐसा लिप्स का चुनाव करते हैं जो थोड़ा लेंथ में, लेंथ हो जिसका, और एक कार्क, जैसा कि देख रहे हैं कार्क है, एक कार्क को दो भागों में डिवाइड किया गया है, इस तरह से दो भाग में डिवाइड कर दिया। और इसी कार्क के बीच में हम ये लिप्स लगा देते हैं, जैसा कि यहाँ पर लगा हुआ है, और उस कार को एक बॉटल में जिसका वाइड माउथ है इसमें रख देते हैं और इसमें ऑलरेडी पहले से पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन रख देते हैं, K O H। K O H means potassium hydroxide solution. K O H का काम है कि यह carbondioxide को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जो इस बॉटल में ऑलरेडी carbondioxide है, ऑलरेडी carbondioxide है, वो तो के ओ एच उसे एब्जॉर्ब कर लिया, यानी कि इस बॉटल के अंदर carbondioxide नहीं है, लेकिन बॉटल के बाहर एयर में carbondioxide है जो कि इस लिप्स को मिल रहा है। यानी इस लिप्स का अपर पोर्शन जो बॉटल के अंदर है उसे carbondioxide नहीं मिल रहा है और जो पार्ट बॉटल के बाहर है उसे carbondioxide मिल रहा है। अब इसको हम photosynthesis के लिए रख देते हैं, 3 से 4 दिन तक photosynthesis होगा। photosynthesis होने के बाद हम इसके लिप्स को ब्रेक कर लेते हैं और ब्रेक करने के बाद फिर वही प्रोसेस अपनाते हैं, वाटर बाथ मेथड से एक छोटा बीकर लेते हैं, इसमें इस लिप्स को डाल देते हैं और इस छोटे बीकर को बड़े बीकर में जिसमें वाटर रहता है उसमें बॉयल करते हैं और छोटे बीकर में अल्कोहल रहेगा। तो वाटर बाथ मेथड से इसको हीट बॉयल करते हैं और बॉयल करने के बाद हमें मिल जाएगा decolorise leaf means bleached leaves, यानी कलरलेस लीफ, यानी क्लोरोफिल इसमें का रिमूव हो गया। अल्कोहल में बॉयल करने का मतलब है इसका क्लोरोफिल रिमूव हो गया। अब इसके बाद हम फिर ड्रॉपर से आयोडीन सॉल्यूशन इस पर डालते हैं। आयोडीन सॉल्यूशन डालने के बाद हम देख रहे हैं कि जो पार्ट बॉटल के बाहर था वो तो ब्लू ब्लैक हो गया या ब्लू ब्लैक हो गया, लेकिन जो बाट, जो पार्ट लिप्स का जो पार्ट बॉटल के अंदर है वो ब्लू ब्लैक नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो पार्ट बॉटल के अंदर था उसे carbondioxide नहीं मिला, इसलिए ब्लू ब्लैक नहीं हुआ। ब्लू ब्लैक नहीं होने का मतलब फूड अपना नहीं बनाया, और जो पार्ट बॉटल के बाहर है वो तो उसे carbondioxide मिला एयर से और वो अपना फूड बनाया, और ये जो है कि आयोडीन सॉल्यूशन डालने पर यह ब्लू ब्लैक हो गया। तो इससे पता चल रहा है, इससे पता चल रहा है कि जिस पार्ट को carbondioxide मिला वो पार्ट तो ब्लू ब्लैक में चेंज हो गया, यानी अपना फूड बनाया, और जो पार्ट को नहीं मिला carbondioxide नहीं मिला तो अपना फूड नहीं बनाया, यानी ब्लू ब्लैक नहीं हुआ। इससे प्रूफ होता है कि photosynthesis के लिए carbondioxide भी ज़रूरी है। तो हम देख रहे हैं कि सनलाइट भी ज़रूरी है, क्लोरोफिल भी ज़रूरी है और carbondioxide भी ज़रूरी है, और इस तरह से photosynthesis के लिए थ्री थिंग्स ज़रूरी है। हाँ, तो <clears throat> ओवर, थैंक यू फॉर।